राजस्थान विधानसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट के बीच विवाद छिड़ा हुआ है। पायलट बीजेपी नेताओं के खिलाफ एक्शन समेत कई अन्य मांगों पर अड़े हैं। बीते दिनों कांग्रेस आलाकमान के सामने गहलोत और सचिन पायलट की पेशी भी हुई, जिसके बाद दावा किया गया कि सब कुछ ठीक हो गया है। हालांकि यह पूरी तरह से सच नहीं है। दरअसल आने वाले दिनों में पायलट राजस्थान की राजनीति में बड़ा धमाका कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो पायलट इसी महीने नई पार्टी लॉन्च कर सकते हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की आईपैक की सेवाएं भी सचिन पायलट ले रहे हैं। मालूम हो कि आईपैक प्रशांत किशोर की ही संस्था है, जिसने पश्चिम बंगाल, पंजाब, बिहार आदि में कई दलों को चुनाव जितवाने में मदद की है। न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सचिन पायलट अपने इरादे स्पष्ट कर दिए हैं। आईपैक के एक वरिष्ठ सूत्र ने न्यूज लॉन्ड्री को बताया कि पायलट ने कुछ समय पहले उनकी सेवाएं ली थी और पायलट दो से तीन सप्ताह में अपनी खुद की पार्टी लॉन्च करेंगे। नाम ना प्रकाशित करने की शर्त पर सूत्र ने बताया, पायलट के इरादे स्पष्ट हैं। उन्होंने फैसला कर लिया है कि वह अपने नए प्रयासों को आगे बढ़ाएंगे और सफल होने तक नहीं रुकेंगे। वह सावधानी से चलने की योजना बना रहे हैं। सचिन खुद को ऐसी स्थिति में नहीं रखना चाहते जहां कोई उन पर उंगली उठा सके। प्रक्रिया अचानक नहीं है। आईपैक से संबंधित दो अन्य लोगों ने भी स्पष्ट किया है कि संस्था सचिन पायलट को उनकी पार्टी बनाने में मदद कर रही है। इन दो लोगों में पूर्व कर्मचारी है तो एक वर्तमान कर्मचारी। एक शख्स ने नाम न प्रकाशित करने की शर्त पर कहा, आईपैक से सौ लोग वर्तमान में सचिन के लिए काम कर रहे हैं। हमने लगभग ग्यारह सौ और नियुक्तियां करने के निर्देश दिए हैं। हमने इस नई पार्टी के लिए नाम सुझाए हैं। यह भी दावा किया गया है कि जून में ही सचिन पायलट अपनी नई पार्टी की घोषणा कर सकते हैं।